अगर आपका कैपिटल कम है और आप intraday trading करना चाहते हैं तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे छोटे कैपिटल के साथ intraday trading कर सकते हैं और किस एप्लीकेशन का यूज़ करके आप प्रॉफिट जनरेट करेंगे, ठीक है। तो मैं जो एप्लीकेशन की बात कर रहा हूं उसका नाम है ग्रो एप्लीकेशन और काफ़ी समय से मार्केट में बना हुआ है और लोग इस पर काफ़ी ट्रस्ट और अर्निंग भी कर रहे हैं। तो इस एप्लीकेशन में कैसे हम इंट्राडे करेंगे, कैसे छोटे कैपिटल के साथ वहाँ पर हम उतरेंगे और कैसे हमारा प्रॉफिट जनरेट करेंगे, सारी चीज़ें मैं स्टेप बाय स्टेप आपको इसी वीडियो में बताऊँगा। तो आप वीडियो को लगातार देखते रहिएगा ताकि आपके साथ कोई भी प्रॉब्लम ना हो, क्योंकि ट्रेडिंग का मामला है, अगर आपने थोड़ी सी भी भूल चूक की तो आपके साथ हो सकता है कि बड़ा लॉस भी हो सकता है, ठीक है दोस्तों। तो आप वीडियो में लगातार बने रहिएगा, आपका ज़्यादा समय न लेते हुए वीडियो की शुरुआत करते हैं। अगर आप स्मॉल कैपिटल के साथ ग्रो एप्लीकेशन की मदद से intraday trading करना चाहते हैं तो आपको सबसे पहले ग्रो एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना होगा एंड यहाँ पर इसका डीमैट अकाउंट वगैरह क्रिएट कर लेना होगा। इसका लिंक मैं अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहाँ से डायरेक्ट क्लिक करेंगे तो यहाँ पर रजिस्टर वगैरह हो जाएंगे एंड आपका ऐप भी इंस्टॉल हो जाएगा, या तो फिर आप प्ले स्टोर पर जाकर भी एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो जैसे ही आप लॉगिन वगैरह करेंगे आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पर आपको सारी चीज़ें शो हो जाएगी, ऊपर आपका निफ्टी फिफ्टी, बैंक निफ्टी सब कुछ यहाँ पर दिखने लग जाएगा एंड यहाँ नीचे आपको बहुत सारे शेयर वगैरह दिखने लग जाएंगे एंड नीचे आपको देखिए F and O events, I P O, all stock वगैरह के सारी डिटेल्स यहाँ पर मिल जाएगी एंड यहाँ पर आपको बहुत सारे स्टॉक्स वगैरह भी देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। तो इस वीडियो में मैं आपको इंट्राडे के बारे में बताने वाला हूँ कि अगर आप छोटा कैपिटल है आपका और आप इंट्राडे करना चाहते हो तो आप कैसे करेंगे, ठीक है। एंड नीचे दोस्तों यहाँ से म्यूचुअल फंड वगैरह पे भी आप निवेश कर सकते हैं, ठीक है। बाकी इंट्राडे में करने के लिए आपको सबसे पहले क्या करना है, सबसे पहले तो अगर मैं देखिए जैसे कि मैं अपने को सबसे पहले कोई भी शेयर पर चले जाना है एंड then सबसे पहले इसके ग्राफ को आपको समझना होगा, ठीक है। सबसे पहले इसके ग्राफ को आपको समझना होगा कि कब हमको पोजीशन लेनी है, कब इंट्राडे के लिए तैयार होना है। तो सबसे पहले देखना है कि जो ये हमारा ग्राफ है, जैसे एक दिन में कितना ऊपर गया है और कितना नीचे गया है, अब इस चीज़ को समझना है। अब इस चीज़ को समझने के लिए दोस्तों अगर मैं ये एक इसकी सेंटर, मैं सेंटर लाइन भी बना दूँ, अगर मैं एक ऐसी मिड लाइन बना दूं तो भी आज का हमारा जो है ये वाला जो ग्राफ है इसके हिसाब से आज मतलब कोई मतलब नहीं है पोजीशन लेने के लिए। अगर इंट्राडे करना चाहते हैं तो कोई मतलब नहीं है पोजीशन लेने के लिए। जैसे हमारा अब यहाँ से शुरू हुआ था, ठीक है, अगर हमारा दिन में अगर हमारा सुबह नौ बजे से पहले यहाँ पे शुरू हुआ था तो फिर भाई हम बिल्कुल यहाँ पर बाय कर सकते थे, ठीक है। इंट्राडे के लिए हम बिल्कुल तैयार थे, क्योंकि अगर मैं यहाँ पर एक पोजीशन के लिए लाइन बना दूँ तो अगर हमारा यहाँ से शुरू हुआ था तो पक्का था कि वो उठेगा, बट हमको एक टाइम के समय से उसको सेल भी कर देना था, नहीं तो देखिए उससे भी नीचे यहाँ पर जा चुका है, तो यहाँ पर हमारा लॉस भी हो सकता था, ठीक है। तो मतलब पोजीशन लेना है बट हमको यहाँ पर दिमाग से खेलना है कि कैसे ग्राफ काम कर रहा है, कैसे शेयर आगे पीछे हो रहा है, ऊपर नीचे हो रहा है, ठीक है। कब पुट करना है, कब कॉल करना है, इस चीज़ को आपको बड़े तरीके से समझना होगा, ठीक है। अभी तो ये एक शेयर की बात हो गई, अब मैं इस शेयर की बात करूँ तो यहाँ पर देखिए अभी इसका एक दिन का ग्राफ तो यहाँ पर कुछ समझ पड़ ही नहीं रहा होगा, यहाँ से शुरू हुआ और यहाँ पर ऊपर है, ठीक है। तो यहाँ से आपको हमेशा बाय लेना था, तो बाय लेते तो आपको यहाँ पर श्योर प्रॉफिट होता, ठीक है, श्योर प्रॉफिट होता, बट ये छोटा शेयर है तो उतना परसेंट का प्रॉफिट नहीं मिलता आपको। बाकी जैसे अगर आप निफ्टी फिफ्टी वगैरह में यहाँ से करते हैं तो यहाँ पर आपको ज़्यादा प्रॉफिट देखने को मिल जाता है, ठीक है। तो आप यहाँ से मतलब बड़ी आसान तरीके से करेंगे। अब करना कैसे, करना कैसे, तो अभी जैसे मैं कोई भी शेयर पे चल जाता हूँ, यहाँ पर नीचे जो आपको बाय वाला ऑप्शन दिख रहा होगा इस पर आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करते ही आपके सामने तीन ऑप्शन दिखेंगे, एक डिलीवरी का, एक इंट्राडे का और एक एमटीएफ का। तो जैसे अभी हमारा टाइम थोड़ा चेंज हो गया है, इसलिए यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ कि इंट्राडे देखिए हमारा नौ पंद्रह पर खुलता है सुबह, तो आपको इंट्राडे वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। एंड देन फिर वहाँ पर आपको अपनी लिमिट वगैरह सेट कर लेना है, ठीक है, कि आप कितने क्वांटिटी लेना चाहते हैं, आप कितना रुपये निवेश करना चाहते हैं, ठीक है। तो इंट्राडे में क्या होता है दोस्तों, आपको एक फाइव एक्स वाला ऑप्शन मिलता है। अगर आप दस रुपये निवेश कर रहे हैं, ठीक है, आप अगर दस रुपये लगा रहे हैं वहाँ पर, तो क्या होता है आपके वहाँ पर पचास रुपये लगते हैं, ठीक है। अगर आपको दस रुपये का दस परसेंट मतलब अगर आपको दस रुपये का दस परसेंट रिटर्न मिलता है, अगर एक रुपये का रिटर्न मिलता है, ठीक है, तो आपने तो दस रुपये लगाया, पर आपको रिटर्न कितना मिलेगा? अगर आपको एक परसेंट का मतलब एक परसेंट का दस परसेंट का रिटर्न मिलता है तो आपको वहाँ पर पाँच रुपये का रिटर्न मिलेगा। क्यों मिलेगा? आपने भला ही दस रुपये लगाए हो, ठीक है, आपने दस रुपये लगाए, बट आपका वहाँ पर आप फाइव एक्स भी इंट्राडे में कर सकते हैं, ठीक है। आपने दस रुपये लगाए, लेकिन आपके जो पैसे लगेंगे वहाँ पर पचास रुपये लगेंगे, ठीक है, पचास रुपये लगेंगे। एंड जो आपका प्रॉफिट होने वाला है, अगर दस परसेंट इसका निकालूँ तो पाँच रुपये हो जाएगा, ठीक है। ऐसे आप बड़े अमाउंट में करेंगे, जैसे अगर आप पाँच सौ रुपये लगाते हैं, ठीक है, पाँच सौ रुपये लगाते हैं एंड इसमें अगर दस परसेंट का प्रॉफिट होता है तो यहाँ पर आपको पचास रुपये मिलते हैं, लेकिन आपके पाँच सौ रुपये लगाएंगे तो फाइव एक्स के हिसाब से वो लग जाएंगे पच्चीस सौ रुपये, ठीक है, पच्चीस सौ रुपये लग जाएंगे। एंड पच्चीस सौ रुपये लगेंगे तो इसका दस परसेंट हो जाएगा ढाई सौ रुपये। तो दोस्तों अगर आप पाँच सौ रुपये भी लगाते हैं और उसको आप उसका आपको दस परसेंट भी रिटर्न मिलता है तो आप ढाई सौ रुपये आसानी से कमा लेंगे, ठीक है। तो उसमें क्या है, इंट्राडे में कम कैपिटल के साथ भी आपको अच्छी खासी अर्निंग होती है, बस आपको देखते रहना है, टाइम टू टाइम आपको मैनेज करते रहना है। एंड स्टॉप लॉस वगैरह और वहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन भी रहते हैं इंट्राडे में, स्टॉप लॉस वगैरह और उसके अंदर भी बहुत सी चीज़ें देखने को मिल जाती है, क्योंकि ग्रो का जो इंटरफेस है काफ़ी आसान है, यहाँ से आप मतलब बड़ी आसान तरीके से विड्रॉल वगैरह भी कर लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे मेरी होल्डिंग्स वगैरह है तो देखिए कैसे प्रॉफिट वगैरह में चल रही है, क्योंकि मैं ये सब चीज़ें बड़ी दिमाग से खेलता हूँ, ज़्यादा अपने को ज़्यादा लालच भी नहीं करनी है। अगर अपने को प्रॉफिट दिख रहा है तो अपने को सेल कर देना है ना, ज़्यादा लालच में नहीं जाना है। अगर आपको ग्राफ और कैंडल वगैरह बहुत अच्छे से समझ आ जाती है तो फिर आप कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आपको इंट्राडे के बारे में बहुत अच्छी जानकारी मिल गई होगी, और वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो अपने दोस्तों को भी जरूर शेयर करिएगा। और अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल Krishna Deshmukh को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस मैं अपने चैनल पर देता रहता हूँ। धन्यवाद।